Hello students, कल हमने essay किया था, my birthday का, have you all learned that essay, आप उसको अच्छे से revise करना, लिख कर देखना, देन आपको practice हो जाएगी, तो आप अच्छे से उसको complete करना, learn करके लिखना, okay, today we will start opposite words, opposite words क्या होते हैं, हिंदी में विलोम शब्द लिखते हैं ना, जिससे मतलब उल्टा, जिसे हम विपरीत कहते हैं, विलोम कहते हैं, ऐसे ही इंग्लिश में opposite words होते हैं, number one, G-O-O-D, G-O-O-D, good, good का, bad, good मतलब अच्छा, bad मतलब गंदा, तो opposite हो गया न, उल्टा हो गया, good, bad, number two, N-E-A-R, near, near मतलब pass, pass का उल्टा क्या होता है, दूर, दूर को इंग्लिश में, F-A-R, far, number three, O-L-D, old, old मतलब पुराना, पुराना का उल्टा क्या होता है, नया, नया को इंग्लिश में बोलते हैं, new, N-E-W, new, number four, T-H-I-N, thin, thin मतलब पतला, पतला का उल्टा, मोटा, मोटा को इंग्लिश में बोलते है, F-A-T, fat, number five, B-I-G, big, big मतलब बड़ा, बड़ा का opposite, छोटा, छोटा का इंग्लिश में क्या बोलते है, small, S-M-A-L-L, small, number six, happy, H-A-P-P-Y, happy, happy होते हैं, हम खुश होते हैं, और कभी हम उदास होते हैं, एकदम sad, तो उदास इंग्लिश में sad, S-A-D sad, happy का sad, number seven, E-A-R-L-Y, early, early मतलब जल्दी, जल्दी का उल्टा, देर से, late, L-A-T-E, late, early, late, number eight, R-I-C-H, rich, rich मतलब जो बहुत पेसे वाला होता है, और opposite क्या होगा, जो बहुत अमीर होता है, और जो उल्टा होगा इसका, गरीब, गरीब को इंग्लिश में बोलते हैं, poor, rich, poor, number nine, C-O-M-E, come, come मतलब आना, आना का उल्टा जाना, तो जाना को इंग्लिश में go, come, go, number ten, heavy, H-E-A-V-Y, heavy, heavy मतलब कोई चीज heavy होती है, भारी होती है, तो उसका उल्टा क्या होगा, हलका, कोई चीज heavy होती है न, और कोई चीज हलकी होती है, तो हलका को इंग्लिश में light, L-I-G-H-T, light, heavy, light, number eleven, large, L-A-R-G-E, large, large मतलब बड़ा, लंबा, बड़ा होता न, एकदम बड़ा, ये large है, और बड़ा का, छोटा, S-M-A-L-L, small, large का, small, F-R-O-N-T, front, number 12 पर क्या है, front, front मतलब यह, स्कूल वाली मैं बोलती है, look at front, सीधे देखो, पीछे थोड़ी देखते हैं, हम look at front, तो front का उल्टा, back, back मतलब पीछे, आगे, front मतलब आगे, back मतलब पीछे, तो front का opposite, back, B-A-C-K, back, चलो, एक बार और revise कर लेते हैं, Good, bad, near, far, old, new, thin, fat, big, small, happy, sad, early, late, rich, poor, come, go, heavy, light, large, small, front, back, आपको इन साब को अच्छे से लर्न करके, 4-in-1 notebook में लिखना है,